नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। हम आपको बताएंगे कि किस तरह आप किसी भी औरत को अपने वश में कर सकते हैं और आप उसे अपना बना सकते हैं, अपना खोया हुआ प्यार वापस पा सकते हैं। एक ऐसा ही आसान मंत्र, एक ऐसा ही आसान वशीकरण का टोटका आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो अगर आप इस मंत्र को, इस वशीकरण को अपनाते हैं तो आपका जो कार्य है वो पूरा हो जाएगा और वो औरत जिससे आप प्यार करते हैं वो आपके वश में हो जाएगी। तो आइए बताती हूँ कि वो विधि क्या है, लेकिन उससे पहले उस सामग्री के बारे में मैं आपको बता देती हूँ जिसकी आवश्यकता इस वशीकरण में आपको होगी, और वो सामग्री मात्र एक कागज़ है। जी हाँ, तो हमें चाहिए एक कागज़ और एक मार्कर। जी हाँ, इस कागज़ और मार्कर की मदद से आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं। किस तरह एक मंत्र के उच्चारण से वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है। तो आपको कागज़ लेना है, उस पर उस औरत का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं, जिससे आप सम्भोग करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए उस औरत का नाम है राधा, जिससे आप बहुत प्यार करते हैं और उन्हें आप अपने वश में करना चाहते हैं, तो आपको उनका नाम लिखना है इस कागज़ पर, राधा। इस तरह इस कागज़ पर आपको उस औरत का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। उसके बाद इस कागज़ को आपको फोल्ड करना है। दर्शकों, आपको इस कागज़ को छोटा ही लेना है क्योंकि ये कागज़ जो है हमें बाद में जलाना है, तो और इसकी राख ज़्यादा ना हो इसलिए कागज़ छोटा ही लेना है। तो इस तरह इस कागज़ को फोल्ड करेंगे और कलावे से इसको बांध लेंगे। फिर इसे अपने हाथ में ही रखेंगे और जो मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूँ वो मंत्र का आप उच्चारण करेंगे। उस मंत्र का आप 21 बार उच्चारण कर लेंगे तो जो महिला है जिन्हें आप अपने वश में करना चाहते हैं वो पूर्ण तरह से आपके वश में हो जाएगी, पूर्ण रूप से सिर्फ और सिर्फ आपकी ही हो जाएंगी। तो मैं आपको बताती हूँ कि वो सिद्ध मंत्र क्या है जिसे मात्र उपयोग से वो महिला, वो इंसान आपके वश में हो जाएंगी। तो आइए दर्शकों, अब मैं आपको बताती हूँ कि वो सिद्ध मंत्र क्या है। वो मंत्र है ओम कामदेवाय विद्महे रति क्रियाय धीमहि तनु अनंग प्रचोदयात। जी हाँ, तो इस तरह आपको कागज हाथ में लेना है और मंत्र का उच्चारण करना है और उस महिला का ध्यान करके जिसे आप वश में करना चाहते हैं, ओम काम देवाय विद्महे रति क्रियाए धीमहि तनु अनंग प्रचोदयात। तो इस तरह आपको 21 बार इस मंत्र का उच्चारण करना है। उसके बाद ये जो कागज़ है, आपको तीन घंटे के लिए, मात्र तीन घंटे के लिए आपको इस कागज़ को किसी सुरक्षित स्थान पर रखना है। मतलब एक साफ स्थान जहां मांस मदिरा या किसी और चीज़ का सेवन ना होता हो। जैसे मंदिर में आप इसे रख सकते हैं, क्योंकि मंदिर से पवित्र कोई जगह नहीं होती, तो आप इसे मंदिर में रखिए और तीन घंटे बाद इसे मंदिर से निकाल के इस कागज़ को आपको जला देना है। जी हाँ, तीन घंटे बाद आपको इस कागज़ को निकाल कर जला देना है। जो इस कागज़ की राख बनेगी, उस राख को आपको बहते हुए जल में बहा देना है। जिस तरह आपकी ये जो कागज़ की राख है बहते जल में प्रवाह होती जाएगी, वैसे ही वो महिला आपकी ओर खींची चली आएगी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि विधि उसी प्रकार करनी है जिस प्रकार मैं आपको बता रही हूँ। सही तरीके से विधि करिए, सही तरीके से मंत्र का उच्चारण करिए, तो उस महिला को अपना बनाइए। तो दर्शकों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं, अपनी समस्या उन्हें बता सकते हैं। गुरुजी आपकी समस्या का निवारण जरूर देंगे। जय माता दी।